राधे राधे दोस्तों, Cook with Upasana Mishra में आपका स्वागत है।
आज के इस वीडियो में हम स्वाद में बिल्कुल अलग, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी gehu ke aate ka nashta बनाएँगे। इसे बनाना आसान है, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले डो बनाएँगे। एक कंटेनर में चार कद्दूकस किए हुए उबले आलू डालेंगे। आलूओं को ठंडा हो जाने के बाद ही कद्दूकस करेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक कप गेहूँ का आटा डालेंगे और मिक्स करेंगे। डो बनाने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ आलू की मदद से ही सॉफ्ट डो बनाएँगे। अगर आपका डो नहीं बन रहा है, सख्त डो बन गया है तो आप उबले हुए आलू को मिक्स कर लें। अगर डो ज़्यादा सॉफ्ट हो गया हो तो गेहूँ का आटा मिला लें। सॉफ्ट डो बन के तैयार है, आप देख सकते हैं। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए गैस पे पैन रखेंगे, एक चम्मच तेल डालेंगे, गरम होने देंगे। तेल गरम हो गया है, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, दो हरी मिर्च बारीक कट करके डालेंगे, छः से सात कढ़ी पत्ता कट करके डालेंगे, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट डालेंगे, लो फ्लेम पे हल्का सा भूनेंगे। अब इसमें सब्जियां डालेंगे। एक चौथाई कप बारीक कटी हुई गाजर, एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक चौथाई कप कटा हुआ टमाटर। हमने टमाटर के बीज हटा दिए हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए भूनेंगे, लगातार चलाते रहेंगे। आप इसमें बारीक कटी हुई प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मिनट हो गए हैं, मसाले डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स। आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक, मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप बारीक कटी हुई पनीर, मिक्स करेंगे। आप पनीर को क्रम्बल करके भी डाल सकते हैं। दो मिनट के लिए भूनेंगे। स्टफिंग बनके तैयार है, गैस को बंद करेंगे, इसे ठंडा होने देंगे। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे, डो का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और देखिए बिल्कुल इसी तरीके से कटोरी का शेप देंगे। कटोरी बनाने के बाद इसके अंदर स्टफिंग रखेंगे, ज़्यादा स्टफिंग नहीं डालेंगे। किनारों को इकट्ठा करेंगे और अच्छे से सील करेंगे। टिक्की का शेप दे देंगे।
एक नाश्ता तैयार है, सारे नाश्ते बना लेंगे। नाश्ता को फ्राई करने के लिए हमने गैस पे पैन में तेल डाल दिया है, तेल गरम हो गया है। नाश्ता डालेंगे, मीडियम फ्लेम पे फ्राई होने देंगे। हम नाश्ता को डीप फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसे पलटेंगे, आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। नाश्ता को पलटते हुए दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। नाश्ता दोनों तरफ से फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं। इसे एक प्लेट में निकालेंगे और सारे नाश्ते फ्राई करेंगे। हमने सारे नाश्ते फ्राई कर लिए हैं, आप देख सकते हैं कितना टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। इसकी स्टफिंग कितनी जूसी लग रही है। आप इसे टमेटो केचप, हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व करें। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। राधे राधे।